इतिहास की पुस्तक पहला भाग अध्याय अठाराह दावुद के विजियों का संक्षेप वर्नन इसके बाद दावुद ने पलिष्टियों को जीत कर अपने स्वाधिन कर लिया और गाउ समेट गत नगर को पलिष्टियों के हाथ से छीन लिया फिर उसने मुवाबियों को भी जीत लिया और मुवाबी दावुद के आधिन होकर भेट लाने लगे फिर जब सोबा का राजा हदरेजेर परात महानत के पास अपना राज्य स्थीर करने को जा रहा था, तब दाउद ने उसको हमात के पास जीत लिया. और दाउद ने उससे एक हजार रत, साथ हजार सवार और बीस हजार प्यादे हर लिए। और दाउद ने सब रतवाले घोडे के सुम की नस कटवाई। परंतु एक सो रतवाले घोडे बचा रखे। और जब दमिश्क के अरामी सुबा के राजा हदर रेजेर की साहता करने को आए, तब दाउद ने अरामियों में से बाईस हजार पूरुश मारे। तब दाउद ने दमिश्क के अराम में सिपायों की चवकिया बैठाई। सो अरामी दाउद के अधिन होकर भेट ले आने लगे। और जहां जहां दाउद जाता, वहां वहां यहवा उसको जय दिलाता था। और हदरेजेर के करमचारियों के पास सोने की जो ढाले थी उन्हें दाउद लेकर यरुशलेम को आया। और हदरेजेर के तिभत और कून नाम नगरों से दाउद बहुत सा पीतल ले आया। और उसी से सुलेमान के पीतल के हवद और खंबो और पीतल के पात्रों को बनवाया। जब हमात के राजा तो उन्हें सुना की दाउद ने सोबा के राजा हदरेजेर की समस्त सेना को जीत लिया है। तब उसने हदोराम नाम अपने पुत्र को दाउद राजा के पास उसका क पूछने और उसे बढ़ाई देने को भेजा, इसलिए कि उसने हदरेजेर से लड़कर उसे जीत लिया था, क्योंकि हदरेजेर तो उसे लड़ा करता था, और हदोराम, सोने, चांदी और पितल के सब प्रकार के पात्र लिये हुया आया, इनको दाउद राजा ने यहवा के ल अधियों, मुवाबियों, अम्मोनियों, पलिष्टियों और अमालिकियों से प्राप्त किया गया था, फिर सरुयाह के पुत्र अभिशय ने लोन की तराए में अठारा हजार एधोमियों को मार लिया, तब उसने एधोम में सिपायों की चौकिया बैठाई, और सब एधोमी दाउद के अधीन हो गए, और दाउद जहां जहां जाता था, वहां वहां यहवा उसको जय दिलाता था, दाउद के करमचारियों की नामा वली, दाउद तो सारे इस्रायल पर राज्य करता था, और वहां अपनी सब प्रजाक के साथ न्याय और धर्म के काम करता था, और प पधान याजक, अहीतूप का पुत्र सादोक और एब्बातार का पुत्र अभीमलेख थे, मंत्री शप्षा था, करेतियों और पलेतियों का पधान यहोयादा का पुत्र बनाया हा था, और दाउद के पुत्र राजा के पास मुख्य होकर रहते थे. इतिहास की पुस्तक पहला भाग अध्याय अठाराह, दाउद के विजियों का संक्षेप वर्नन. इसके बाद दाउद ने पलिष्टियों को जीत कर अपने स्वाधिन कर लिया, और गाउ समेत गत नगर को पलिष्टियों के हाथ से चीन लिया, फिर उसने मुवबियों को भी जीत लिया, और मुवबी दाउद के आधिन होकर भेट लाने लगे. फिर जब सोबा का राजा हदरेजेर परात महानत के पास अपना राज श्थीर करने को जा रहा था तब दाओद ने उसको हमात के पास जीत लिया। और दाउद ने उससे एक हजार रत, साथ हजार सवार और बीस हजार प्यादे हर लिए। और दाउद ने सब रतवाले घोड़े के सुम की नस कटवाई। परंतु एक सो रतवाले घोड़े बचा रखे। और जब दमिश्क के अरामी सोबा के राजा हदर रेजेर की सहायता करने को आए, तब दाउद ने अरामियों में से बाईस हजार पूरुश मारे। तब दाउद ने दमिश्क के अराम में सिपायों की चवकिया बैठाई। सो अरामी दाउद के अधिन होकर भेट ले आने लगे। और जहां जहां दाउद जाता, वहां वहां यहवा उसको जय दिलाता था। और हदर जेर के करमचारियों के पास सोने की जो ढाले थी, उन्हें दाउद लेकर यरुश्लेम को आया। और हदर जेर के तिभत और कून नाम नगरों से दाउद बहुत सा पीतल ले आया। और उसी से सुलेमान के पीतल के होद और खंबो और पीतल के पात्रों को बनवाया। जब हमात के राजा, तो उन्हें सुना कि दाउद ने सोबा के राजा हदर जेर की समस्त सेना को जीत लिया है, तब उसने हदोराम नाम अपने पुत्र को दाउद राजा के पास उसका कुशलक शेम पूछने और उसे बढ़ाई देने को भेजा। इसलिए कि उसने हदरे जेर से लड़कर उसे जीत लिया था, क्योंकि हदरे जेर तो उसे लढ़ा करता था, और हदोराम सोने, चांदी और पितल के सबप्रकार के पात्र लिये हुए आया। इनको दावद राजा ने यहोवा के लिए पवित्र करके रखा, और वैसा ही उस सोने चांदी से भी किया, जिसे सब जातियों से अर्थात एदोमियों, मुवाबियों, अम्मोनियों, पलिष्टियों और अमालिकियों से प्राप्त किया गया था। फिर सरुयह के पुत्र अभिशय ने लोन की तराए में अठारा हजार एदोमियों को मार लिया, तब उसने एदोम में सिपायों की चवकिया बैठाई, और सब एदोमी दावद के अधीन हो गए, और दावद जहां जहां जाता था, वहां वहां यहोवा उसको जय दिलाता थ दावद के करमचाःई की नामावलि, दावद तो सारे इस्रायल पर राजज करता था, और वहां अपनी सब प्रजाग के साथ न्याय और धर्म के काम करता था और प्रधान सिनापती सरुयह का पुत्र योवाप था, इतिहास का लिखने वाला अलिहोद का पुत्र यहोशा प्रधान याजक अहीतूप का पुत्र सादोक और एब्यातार का पुत्र अभीमलेक थे। मंत्री शप्षा था। करेतियों और पलेतियों का प्रधान यहोयादा का पुत्र बनाया हा था। और दाउत के पुत्र राजा के पास मुख्य होकर रहते थे।